स्वागत है बच्चों आपका Self Study के इस चैनल में। तो आज की हम अपनी ट्वेंटी फर्स्ट वीडियो वोकेबलरी की स्टार्ट करते हैं। इससे पहले जो 20 वीडियो करवा दी हैं आपको वोकैब की, वो एक अलग से प्लेलिस्ट बना रखी है, तो आप जाकर वहां पर उसको देख सकते हैं अगर आपने नहीं देखी है। और हम अपनी वोकैब कैसे कर रहे हैं, हर दिन पांच वर्ड कर रहे हैं विद Trick के साथ या फिर कहीं की के साथ, ताकि ये वर्ड्स यानी ये वोकेबलरी हमें याद रहने में आसानी हो। ओके, बिना टाइम गंवाए आज का हम अपना पहला जो वर्ड है वो देख लेते हैं। पहला जो वर्ड है वो है परजीवियर। परजीवियर, परजीवियर। ओके, इसका जो मतलब होता है वो है लगातार जारी रखना। परजीवियर का मतलब एक तरीके से दृढ़ संकल्प के तौर पे भी आ जाता है, मतलब कि आपने किसी काम को करने की ठान ली है तो परजीवियर, डिटरमाइन, ये सब चीजें जो होती हैं वहां पर लगाई जाती हैं। तो परजीवियर यानी लगातार जारी रखना। ओके, अब हम इस वर्ड को याद कैसे रखेंगे? इस वर्ड को याद रखने के लिए हमारे पास जो की है परसों से बियर। ये बियर शब्द जो है वो काफी इंपॉर्टेंट है। ओके, परजीवियर, परजीवियर का मतलब होता है लगातार जारी रखना, और हमने इसको याद कैसे रखना है, परसों से बियर। ओके, एग्जाम्पल के थ्रू हम इसको समझ लेते हैं। हम, हम परसों से, हम परसों से बियर पीना लगातार जारी रखे हुए हैं, जारी रखे हुए हैं। मतलब कि भाई साहब दो दिन हो गए हैं हमें दारू पीते हुए, मतलब कि या बियर पीते हुए, ऐसे ऐसे कहना नहीं चाहिए, बट ये एक की है आपको याद करवाने के लिए। और अल्कोहल जो होती है वो खतरनाक होती है शरीर के लिए, तो उससे दूर रहें, सिर्फ और सिर्फ याद करने के लिए। ओके, फर्स्ट वर्ड जो होता है, इसके बाद हम अपने सेकंड वर्ड की तरफ चलते हैं। जो सेकंड जो वर्ड है वो है fritter, fritter away. Okay, fritter away, इसका मतलब होता है बहुत अधिक खर्चीला, बहुत ज्यादा पैसे खर्च करने वाला या किसी चीज को खर्च करने वाला। ओके, फ्रिटर अवे जिसका मतलब होता है बहुत अधिक खर्चीला। और हम अब इसको याद कैसे रखेंगे? याद रखने की जो हमारे पास जो की है, फ्री में तार। ओके, फ्रिटर अवे क्यों ना, क्योंकि फ्री, फ्री यहां से हम याद रख लेंगे इसको, फ्री में तार इसकी की बनेगी। और एग्जाम्पल के थ्रू हम इसको समझते हैं। फ्री में, फ्री में तार लगाना, फ्री में तार लगाना देश के, देश के लिए बहुत अधिक, बहुत अधिक खर्चीला काम है, बहुत अधिक खर्चीला काम है। ओके, काम है। ओके, क्लियर। एक बार फिर से देख लेते हैं। यह है फ्रिटर अवे जिसका मतलब होता है बहुत अधिक खर्चीला, और हमने इसको याद कैसे किया है, फ्री में तार, फ्री में तार लगाना। आप यहाँ पर देखेंगे, यहाँ पर की भी आ गई, बहुत अधिक, बहुत अधिक खर्चीला काम है। क्लियर हुआ? ओके, सेकंड वर्ड के बाद जो हमारा जो थर्ड वर्ड है वो है फोमेंट, फोमेंट, ओके, इसका मतलब होता है उकसाना, उकसाना, किसी को किसी चीज के लिए उकसा देना। ओके, इसका, इसको हम याद रखने वाले हैं फेमस, फेमस, फेमस का मतलब क्या होता है? प्रसिद्ध। फेमस आंट, फेमस आंट, आपके मोहल्ले में कोई एक फेमस आंट है, आप उनके रेफरेंस में बात कर रहे हैं। फोमेंट, फोमेंट का मतलब होता है उकसाना, और हमें इसको याद कैसे रखना है? फेमस आंट से। ओके, एग्जाम्पल के थ्रू हम इसको समझते हैं। फेमस आंट, फेमस आंट आपको बिना मतलब, आपको बिना मतलब, आपको बिना मतलब उकसा रही है, उकसा रही है ताकि उसको क्या मिल जाए, मतलब हाईलाइट मिल जाए, इसलिए वो उकसा रही है। फेमस आंट, फेमस तो है ही, और उसको और ज़्यादा फेम चाहिए तो इसलिए वो किसी को उकसा कर लड़ाई करवाना चाह रही है, तो उकसा रही है। यहाँ पर क्या आ गया, मीनिंग भी आ गया। क्लियर। फोमेंट का मतलब होता है उकसाना, और हमने इसको याद किया कैसे किया है, फेमस आंट से। ओके, थर्ड वर्ड के बाद जो हमारा फोर्थ जो वर्ड है वो है कॉन्स्टर्नेशन। कॉन्स्टर्नेशन, यहाँ पर आर जो है वो साइलेंट है। Okay, consternation, consternation, clear. Okay, इसका जो मतलब होता है उदासी, और एक और मतलब होता है इसका जिसका हम कहेंगे आतंक, आतंक। क्लियर, सनसनी भी होता है, कॉन्स्टर्नेशन उदासी हो गया, आतंक हो गया। ओके, एक क्या हो गया यहाँ पर, हाँ, एक जो हम इसको याद रखने वाले हैं इसके लिए जो की है वो है कंस, कंस तेरे, कंस तेरे नेशन में, कंस तेरे नेशन, नेशन यानी नेशन का मतलब क्या होता है? राष्ट्र। नेशन का मतलब क्या होता है? राष्ट्र। कॉन्स्टर्नेशन, कॉन्स्टर्नेशन का मतलब होता है उदास या फिर कहें आतंक, और हमने इसको याद कैसे करना है? कंस तेरे नेशन, इससे हम, इसकी से हम इसको याद रखने वाले हैं। ओके, एग्जाम्पल के थ्रू हम इसको समझ लेते हैं। एग्जाम्पल में कैसे करेंगे? कंस, अरे क्या हो रहा है, कंस, कंस, अरे रे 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 रे, एक मिनट एक मिनट, ये पता नहीं लास्ट में आते ही इसको कुछ ना कुछ गड़बड़ हो जाती है, पता नहीं इसको चढ़ जाता है क्या, कुछ नशा नुशा हो जाता है क्या। ओके, मैं कोशिश कर रहा हूँ इसको सही सही से लिखने की। कंस तेरे नेशन में, आराम आराम से, आराम आराम से लिखेंगे। कंस तेरे नेशन में बहुत उदासी या फिर कहें आतंक है। आप दोनों ही वर्ड यहाँ पर रिलेट कर सकते हैं। क्लियर यहाँ पे, क्योंकि दोनों ही यहाँ पर अच्छे लग रहे हैं। ओके, कॉन्स्टर्नेशन, कॉन्स्टर्नेशन का मतलब होता है उदासी, और जो इस वीडियो का जो लास्ट वर्ड है वो है डेस्परेट, डिस्परेट, डिस्परेट। ओके, इसको मैं डेस्परेट से मत ले जाना कि कोई किसी चीज के लिए डेस्परेट होते हैं, ऐसे नहीं है ये, ठीक है। डेस्परेट, डिस्परेट कहेंगे हम इसको, डिस्परेट। ओके, इसका मतलब होता है भिन्न भिन्न, अलग अलग, मतलब अलग अलग प्रकार के। ओके, एग्जाम्पल के, ओके, अरे यार फिर अटक रहा है। इसको हम, इस वर्ड को हम याद कैसे करेंगे? देश, देश अरे अरे देश पैरेट, देश पैरेट। ओके, एग्जाम्पल के थ्रू हम इसको समझते हैं। देश, देश पैरेट यानी देश में जो पैरेट होते हैं वो अलग-अलग होते हैं, अलग-अलग होते हैं, अलग-अलग होते हैं। ये दो का मतलब यानी दो बार मैंने अलग-अलग लिखा है। आई होप आप लोगों को ये समझ में आता होगा, अलग-अलग होते हैं। क्लियर। यहाँ पे डेस्परेट, डेस्परेट का मतलब होता है भिन्न भिन्न, अलग अलग। एक बार जल्दी से पांचों वर्ड को एक बार रिवाइज कर लेते हैं। पहला जो वर्ड हमने किया है परसिवियर। परसिवियर का मतलब होता है लगातार जारी रखना, और हमने इसको याद कैसे किया है, परसों से बियर। एग्जाम्पल के थ्रू हमने इसको कैसे समझा है, हम परसों से बियर पीना लगातार जारी रखे हुए हैं, तो परसों से बियर यहाँ पर की भी आ गई और लगातार जारी रखना यहाँ पर इसके मीनिंग भी आ गया। अगला जो वर्ड है वो है फ्रिटर अवे। फ्रिटर अवे का मतलब होता है बहुत अधिक खर्चीला, और हमने इसको ऐसे याद किया है फ्री में तार, इसकी जो की बनी है फ्री में तार। एग्जाम्पल के थ्रू हमने इसको कैसे किया, फ्री में तार लगाना देश को, देश के लिए बहुत अधिक खर्चीला काम है। क्लियर। तो तार का भैया ऐसे यूज मत कर देना, कहीं आपने देखा हो बिजली की तार है तोड़ तोड़ के अपने घर पे ले गए तो मत ले जाना भाई, बहुत खर्चा लगता है उसके अंदर। ओके, थर्ड वर्ड जो है वो है फोमेंट। फोमेंट का मतलब होता है उकसाना, किसी को भड़का देना। क्लियर। एग्जाम, और इसको हमने किया कैसे है, फेमस आंट, जो फेमस होती हैं आपके गली में लड़ा-, लड़ाई मोहल्ले में, अ, मतलब लड़ाई करने के मामले में मोहल्ले में, ऐसे समझो उसको, फेमस आंट आपको बिना मतलब उकसा रही है। क्लियर। अगला जो वर्ड हमने किया है कॉन्स्टनेशन, आर इसके अंदर क्या है, साइलेंट होता है। कॉन्स्टनेशन इसका मतलब होता है उदासी या फिर कहीं आतंक। कंस, कंस तो पता होगा ना, शकुनी मामा, कंस, ये ऐसी ऐसी चीजें, शकुनी और कंस मुझे पता है अलग अलग, फिर भी मैं आप लोगों को एक रेफरेंस दे रहा हूँ मामा वाला, ठीक है। कंस तेरे नेशन, यानी नेशन बोले तो राष्ट्र, कंस तेरे नेशन में बहुत उदासी या बोले आतंक है, दोनों ही चीजें यहाँ पर अच्छी लग रही हैं। जो लास्ट वर्ड हमने किया है वो है डेस्परेट। डेस्परेट का मतलब होता है भिन्न भिन्न अलग अलग। हमने इसको कैसे किया, देश पैरेट, यानी देश में जो पैरेट होते हैं, ऐसे समझो इसको, देश के जो पैरेट होते हैं वो अलग अलग होते हैं। टै तो कहीं से भी नहीं लग रहा ये, ओके, अलग अलग होते हैं। क्लियर हुआ? आई थिंक आप लोगों को ये पांचों वर्ड समझ में आ गए होंगे। अगर ये समझ में आ गए तो क्या काम करना है, लाइक करना है, किसको भैया, वीडियो को, और सब्सक्राइब करना है, किसको करोगे सब्सक्राइब, वीडियो को तो करने से रहे, तो किसको करोगे, चैनल को। क्लियर। और दोनों ही काम एक चीज कर सकते हो, शेयर कर सकते हो वीडियो को भी और चैनल को भी। ओके, अगर आप लोगों को इस वीडियो से रिलेटेड आपको पीडीएफ चाहिए तो आपको क्या करना होगा, यहाँ पर एक लिंक दे रखा है मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, किसका, टेलीग्राम का, अरे यार टेलीग्राम का, टेलीग्राम का, और किसका, एफबी का, एफबी बोले तो फेसबुक का दे रखा है, तो जाकर ज्वाइन करिए। आप लोगों को आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से वहां पर पीडीएफ मिल जाएंगी, इस वीडियो से रिलेटेड भी पीडीएफ मिल जाएगी। क्लियर। और आने वाले टाइम में बहुत अच्छी अच्छी वीडियोज आने वाली हैं, तो भैया सब्सक्राइब कर दो यार। Thank you for watching this video.